लोगों का स्वागत है इस चैनल पे आने के लिए। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न इस साल का किस तरह से होगा और आप लोग एग्ज़ाम में किस तरह से आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आएंगे, composition, subsidiary and honours paper में खास करके। अगर आप Patna university, Patliputra university, Magadh university, Lalit Narayan Mithila university और वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी, बिहार के ऑल यूनिवर्सिटी, ओके, तो ये वीडियो को देख सकते हैं। BSc part 1, part 2, part 3 वाले, इस बीए, बीएससी, बीकॉम सारे लोग इसको देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा ऑनर्स पेपर का। ऑनर्स पेपर में किस तरह से आपके क्वेश्चंस आएंगे। अगर आपका जैसे कि देखिए बीएससी में क्या होता है ना कि प्रैक्टिकल भी होता है और रिटेन एग्जाम दोनों होता है। बीए में ऐसा कुछ नहीं होता है, बीकॉम में भी प्रैक्टिकल शायद होता है। और तो जिनमें जिनका प्रैक्टिकल होता है, प्रैक्टिकल को छाट के चलते हैं, प्रैक्टिकल का अलग एग्जाम होता है, उसका अलग मार्क्स मिलता है। आप यहाँ पर सबसे पहले ऑनर्स पेपर का हम लोग रिटेन एग्जाम का डिस्कस करते हैं। जैसे कि ये मैं जूलॉजी ऑनर्स का एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको समझाता हूँ। ये जूलॉजी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2019 का है और ये इनका 75 मार्क्स का एग्जाम हुआ है, क्योंकि 25 मार्क्स का इनका प्रैक्टिकल है तो रिटन एग्जाम जो होगा सिर्फ 75 मार्क्स का होगा। तो आप लोगों का भी कुछ इस तरह से रहेगा, जिनका प्रैक्टिकल नहीं होगा यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स में 100 लिखा हुआ रहेगा, आपको 100 मार्क्स का एग्जाम होगा। और इस तरह से आपके 3 घंटे का एग्जाम होगा। 3 घंटे के एग्जाम में आपको यहाँ पर देखिए क्वेश्चंस दिए रहेंगे, टोटल 10 क्वेश्चन रहेंगे। आपको उनमें से किन्हीं 5 क्वेश्चन को बनाना है। कितना आसान है, किन्हीं 5 ही क्वेश्चन को बनाना है, 10 क्वेश्चन दिए हुए रहेंगे। और उसके बाद एक और रूल है, वो भी समझिए। दूसरा रूल यहाँ पर यह बताया गया है कि जो पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1, टोटल 10 क्वेश्चन है। 10 क्वेश्चन में जो पहला क्वेश्चन आपको मिल रहा है क्वेश्चन नंबर 1, यानी ये एमसीक्यू वाला चूज द करेक्ट आंसर, वो बनाना सबको है, सबके लिए कंपलसरी है, इसको छोड़ के नहीं आ सकते, आएंगे तो आपका नंबर काट लिया जाएगा। तो ये वाला तो बनाना ही है, सबको बनाना है, कंपलसरी कर दिया गया है। तो समझ सकते हैं कि आपको पहला क्वेश्चन बनाकर आना है, ठीक है। बाकी 9 क्वेश्चन बचा, एक क्वेश्चन तो यहाँ खत्म हो गया, इसको बना लिया आप लोग। बाकी 9 क्वेश्चन बच जाता है, 9 क्वेश्चन, जिसमें से आपको किन्हीं 4 को बनाना है। अब आपको चूज करना है कि आपको कौन बनाना है। जैसे कि देखिए पहला में आपका एमसीक्यू क्वेश्चन है, एमसीक्यू में टोटल 15 क्वेश्चन रहता है, 15 मार्क्स का, एक एक मार्क्स का रहता है, 15 को बनाना है। अब आप पे डिपेंड करता है आप कितना बना के आते हैं एग्जाम में। दूसरा क्वेश्चन इस तरह से रहेगा, राइट शॉर्ट नोट्स, आपको इतने सारे टॉपिक्स दे दिया जाएंगे, इतने सारे में आपको 8 रहेगा, 8 में से किन्हीं 3 पे लिखना रहेगा आपको निबंध, मतलब शॉर्ट नोट्स लिखना रहता है। जैसे कि आप 8 में से किन्हीं 3 को चूज कर सकते हैं। ये दूसरा क्वेश्चन का ये आंसर है, ठीक है, ये दूसरा क्वेश्चन है। अगर आपका दूसरा नहीं बनाने का मन है तो आपके पास और भी ऑप्शन है, तीसरा बना लीजिए, चौथा बना लीजिए, उसके बाद five six seven eight nine ten, ten question है, आपको ध्यान रखना है नौ में से चार क्वेश्चन ही बनाने हैं, तो इन चूज कर लेना है। आपको क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है। एग्जाम में आपको क्वेश्चन पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है ना, उसको अच्छे से यूज करिए, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए। जो भी आपको आता है उसके बगल में छोटा सा आप लोग टिक मार लेना है, ज़्यादा बड़ा टिक नहीं मारना है, ठीक है। समझिए कि किसी को ऐसा भी हो सकता है कि आपको चार ही क्वेश्चन आ रहे हो, पांचवा क्वेश्चन नहीं आ रहा हो, तो पांचवा क्वेश्चन में भी ढूंढना है कि सबसे कम हार्ड कौन है, जिसको मैं नहीं भी आता है तो भी कुछ कुछ तो लिख ही सकता हूँ, तो उसको भी चूज कर सकते हैं। मतलब मेरा कहने का मुद्दा सिर्फ ये है कि आप कोई भी क्वेश्चन छोड़ के मत आइएगा। जितना क्वेश्चन आपको बनाना है, पांच क्वेश्चन बनाना है, पांच क्वेश्चन का पचहत्तर मार्क्स मिल रहा है, तो आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने हैं, छोड़ के एक भी क्वेश्चन नहीं आना है। तो ये ऑनर्स पेपर का कुछ इस तरह से आपको रहेगा। सौ मार्क्स वाले में कुछ अलग रहता है, आपको कोई क्वेश्चन ज़्यादा रहता है, आपको क्वेश्चन ज़्यादा बनाना पड़ता है, ठीक है। आपके जैसे कि आपको भी एमसीक्यू शुरू में दिया जाएगा, पहला क्वेश्चन उनको भी बनाना रहेगा, बीए वालों को भी, बीकॉम वालों को भी एमसीक्यू रहता है। उसके बाद शॉर्ट नोट्स उनको भी लिखना रहता है। मार्क्स का जो वेटेज होता है बढ़ा दिया जाता है, क्वेश्चन थोड़े से बढ़ जाते हैं। बाकी सारा चीज़ वही है, आपको इसी फॉर्म में रहेगा, आपको आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको क्वेश्चन बनाने होंगे। तो किन्हीं भी क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं है, सारे क्वेश्चन को बना के आना है। नहीं भी आता है तो भी कुछ कुछ लिख के आ जाओ, कुछ कुछ मतलब अगल बगल का तो कुछ याद होगा, मतलब एग्जैक्ट चीज़ याद नहीं आ रहा है, क्वेश्चन का आंसर नहीं आता, लेकिन अगल बगल कुछ लिख के आ जाओ ताकि आपको अच्छे से नंबर मिल जाए। मैं एक वीडियो बनाऊंगा कॉपी कैसे लिखना है, अच्छे से कैसे लिखना है, ताकि आपको अच्छे से ज़्यादा नंबर आ जाएं। बिना पढ़े भी अगर आप कॉपी लिखते हैं तो आपको नंबर अच्छे आ सकते हैं। वो ट्रिक का वीडियो मैं अगले वीडियो अपलोड करूंगा बहुत जल्दी। तो ये रहा ऑनर्स पेपर का बात। अभी हम लोग बात कर लेते हैं सब्सिडरी में। तो सब्सिडरी में क्या होगा ना, इस साल जो है सारे के सारे क्वेश्चन, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में तो एमसीक्यू हो गया है, एग्जाम हो गया है, अभी patliputra University का एग्जाम होना है। वहाँ पर सब्सिडरी में क्या होता है, इस साल जो है पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव आएगा ए टू जेड। जैसे कि आपका सब्सिडरी केमिस्ट्री होगा तो आपको पचहत्तर मार्क्स का एग्जाम होगा, आपका सब्सिडरी हिस्ट्री होगा सौ मार्क्स का एग्जाम होगा, सब्सिडरी आपका पॉलिटिकल साइंस होगा सौ मार्क्स का एग्जाम होगा। तो आपका प्रैक्टिकल है तो पचहत्तर का है, प्रैक्टिकल नहीं है आपका तो सौ नंबर का है। तो पूरा सौ क्वेश्चन आपको एमसीक्यू मिलेगा। यहाँ पर आपको कोई मतलब जो है ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, टोटल सौ क्वेश्चन रहेगा, सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के, सौ को बनाना है। अगर आप अस्सी बनाते हैं तो आपका अस्सी मार्क्स ही आएगा, मतलब जितना बनाएंगे उतना मार्क्स आएगा। तो इस बार आपका एमसीक्यू फॉर्म में सारा क्वेश्चन होगा, आपको सारे क्वेश्चन के लिए ओएमआर सीट्स तो आपने देखा होगा, ओएमआर सीट्स दे दिया जाएगा। ट्वेल्थ का बिहार बोर्ड का एग्जाम दे के आए होंगे सीबीएसई का, उसी तरह से ये वाला भी एग्जाम होगा। तो सब्सिडरी में उतना देखना नहीं है, सब्सिडरी में आप लोग गेस पेपर से जितने भी एमसीक्यूज है उसको बस याद कर लो, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जितने भी एमसीक्यूज आए हैं उनको बस दो चार बार अपने से बना के देख लो, आपका सब्सिडरी में अच्छे नंबर आ जाएंगे, लगभग लगभग पचहत्तर से अस्सी नंबर आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कंपोजिशन सब्जेक्ट का, वो काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग मार्क्स है। इंग्लिश का जो आपका पेपर होगा, कंपोजिशन आपका जो होगा काफ़ी शॉर्ट मतलब क्वेश्चन आता है, काफ़ी इजी रहता है। कैसे देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन जो देख रहे हैं आपका बस इतना ही क्वेश्चन है, मतलब दो पेज का क्वेश्चन होता है। जैसे कि देखिए इसमें आपको किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये टोटल पचास मार्क्स के होंगे। अगर आपका कंपोजिशन आपने पचास मार्क्स का लिया होगा तो बहुत सारे लोग सौ मार्क्स का इंग्लिश ले लेते हैं, हिंदी वो नहीं लेते हैं। तो आपका जितना का कंपोजिशन होगा आपको पता होगा कि आप पचास मार्क्स लिए हैं या सौ मार्क्स। तो यहाँ पर देखिए पचास मार्क्स का मैं बता रहा हूँ। इस तरह से इंग्लिश का कंपोजिशन पेपर दिखने को रहता है, इस तरह से इस साल भी रहेगा और क्वेश्चन कुछ इस तरह से रहेंगे। ये डेढ़ घंटे का एग्जाम होता है, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चंस आपको देखिए, सबसे पहले जो इन्फॉर्मेशन दी गई है, अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, सारे के सारे क्वेश्चन आपको बनाने हैं, किसी भी क्वेश्चन को आप छोड़ के नहीं आ सकते हैं। अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस, जिनमें क्या है, पहला क्वेश्चन है write a critical appreciation of any one of the following. यहाँ पर कुछ टॉपिक्स दे दिए जाएंगे, a golden deer, one with the work, the unity of Indian culture, the monkey paw. ये सारी जो चीज़ें हैं, आप बोलेंगे कहाँ से ये सारी चीज़ें दे दी गई है, तो ये आपको बुक पढ़ना होता है सिलेबस में, उसमें से ये सारी चीज़ें हैं, इस पे आपको लिखना है। अगर आपने कोई बुक वगैरह नहीं पढ़ा है अपने एग्ज़ाम के लिए तो टेंशन नहीं लेना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं the unity of Indian culture, तो इंडियन कल्चर के बारे में खुद से आप तो लिख ही सकते हैं यार, ठीक है। आ, तो आप लिख दीजिएगा, कोई ऐसा टॉपिक आप यहाँ पर एक कोई चूज़ कर लीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ अभी ऊपर में है एनी वन, मतलब यहाँ पर पांच ऑप्शन दिए गए, किसी एक पर आपको लिखना है, तो एक कोई लिख लीजिएगा तो ये पहला क्वेश्चन आपका निपट जाएगा। दूसरा क्वेश्चन लिख लीजिए इस तरह से, sketch a character of Richard Falcon, ये तो ये भी आपने अगर बुक पढ़ा होगा तो आपको ये आता होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आपको ये नहीं बना सकते। तो बुक वगैरह जो है उसका पीडीएफ इस मतलब एक मैं आपको Telegram का ग्रुप दूंगा, ppu का ऑफिशियल ग्रुप है, वहाँ से जाके आप बुक वगैरह डाउनलोड करके पीडीएफ से पढ़ सकते हैं बचे हुए दिनों में। क्योंकि नहीं, अगर आपने कुछ पढ़ा नहीं होगा तो रिचर्ड फेल कौन कौन है आपको क्या पता है, आपको कुछ आइडिया नहीं है किसका नाम है, क्या है, क्या इसने लिखा था, कुछ आपको नहीं पता होगा। आपने पढ़ा होगा तो ठीक है, पढ़ने वाले लड़के इसको बना देंगे आराम से, जो नहीं पढ़ेंगे वो फंस जाएंगे। इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर टू में एक ऑप्शन भी दिया गया है, अगर आपको ये नहीं आता है क्वेश्चन नंबर टू तो आप नीचे में दिया गया उसको भी बना सकते हैं। जैसे कि critically examine the John Donne, तो ये कोई पोएट वगैरह है, राइटर, उनके बारे में जीवनी लिखना है आपको, तो ठीक है। तो क्वेश्चन दो भी बनाना है, क्वेश्चन वन भी बनाना है। क्वेश्चन वन में आपको ऑप्शन दिए गए हैं, पाँच में से किन्हीं एक को लिखना है, सॉरी यहाँ पर चार ही है, किसी चार में से किन्हीं एक के बारे में लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू में भी दो ऑप्शन है, किसी एक को बनाना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में भी आपको देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, राइट ए प्रिसाइज, यहाँ पर संक्षेपण करना है, ठीक है। हिंदी में संक्षेपण आपने देखा होगा, मतलब इतना बड़ा लंबा चौड़ा कहानी जो दिया गया है ना, इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना है, मतलब अच्छे से पढ़ लेना है, समझ लेना है। उसके बाद आपको ये जो लंबा चौड़ा कहानी देखा आपने, उसको चार से पांच लाइनों में लिख के ख़त्म कर देना है। एक तरह से समरी आपको लिखना है, ठीक है, छोटा सा समरी। ये आपका टोटल क्वेश्चन हो जाएगा। आप जोड़ लीजिए, पहला क्वेश्चन बीस मार्क्स का, दूसरा क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का, कितना हो गया पैंतीस हो गया। तीसरा क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का पचास मार्क्स हो गया। तीन ही क्वेश्चन रहता है, तीनों को बनाना रहता है, आप आराम से पास कर जाएंगे। जिसमें से आपको थर्ड क्वेश्चन तो इजी है, बहुत अच्छे नंबर आएंगे, पंद्रह में से बारह तेरह तो ले ही आना है, हो सके तो पंद्रह में पंद्रह भी ले आइएगा। लेकिन ये दोनों का तैयारी आप लोग बचे दिनों में कर ले तो अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर फंस सकते हैं, क्योंकि आपको ये सारी चीज़ें नहीं समझ में आएगी अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा होगा तो। हिंदी में भी कुछ इसी तरह से एग्जाम pattern है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो ये हिंदी का समझते हैं। देखिए प्रथम वर्ष पार्ट वन का देखते हैं। आपको इसमें भी वही वाला फॉर्मूला है, पहला क्वेश्चन बीस मार्क्स का रहेगा, दूसरा क्वेश्चन पंद्रह, तीसरा क्वेश्चन पंद्रह, टोटल पचास मार्क्स का। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन कुछ इस तरह से रहेगा, पचास मार्क्स हिंदी का। पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, टोटल थ्री क्वेश्चन रहेगा। पहला क्वेश्चन में लिख दिया जाएगा कि आपको किन्हीं एक का लिखना है, कबीर का दोहा, कबीर के बारे में, ये सभी चीज़ें आपने पढ़ी होगी तो पता चलेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन दिया गया, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो इतना सारा ऑप्शन है, इसमें से कोई दो का ही लिखना है। दूसरा क्वेश्चन देख सकते हैं, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर दूसरा में भी किसी दो का ही बनाना है। तीसरा क्वेश्चन में भी आपको दस मार्क्स के हैं, इसमें सभी का सभी बनाना है। आपको इसी तरह से क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश में रहेंगे पचास पचास मार्क्स के, टोटल तीन क्वेश्चन दे दिए जाएंगे आपको, तीनों क्वेश्चन में ऑप्शन दिए रहेंगे, उसको बनाना है, ठीक है। तो आप इस तरह से बना सकते हैं। तो इस तरह से कंपोजिशन सब्जेक्ट रहेगा। अभी हम लोग देख लेते हैं हंड्रेड मार्क्स इंग्लिश अगर आपका कंपोजिशन है तो किस तरह से क्वेश्चन रहेगा, उसको भी एक बार देख लेते हैं, फिर वीडियो को लास्ट कर देंगे। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, ये जो है हंड्रेड मार्क्स का मैं एग्जांपल लेके आपको दिखा रहा हूँ। इस तरह से आपका अगर आपका हंड्रेड मार्क्स का हिंदी कंपोजिशन है तो इस तरह से क्वेश्चन आएगा। अगर आपका हंड्रेड मार्क्स का हिंदी का कंपोजिशन है तो आपको इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। इस साल क्या रहेगा कि आपको देख सकते हैं कंपोजिशन हंड्रेड मार्क्स हिंदी, सभी प्रश्न को बनाना अनिवार्य है। तो जितने भी क्वेश्चन है वन टू वन से लेकर टोटल चार तक, एक से चार तक क्वेश्चन दिए गए, चारों का चारों बनाना है। पहला क्वेश्चन में देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर क ख ग घ करके टोटल घ घ ड़ इस तरह से क्वेश्चन रहता है। च तक क्वेश्चन रहेगा, मतलब पाँच छः रहेगा, उसमें से तीन गो को बनाना है, ठीक है। छः क्वेश्चन में से किन्हीं तीन को बनाना है। और वेटेज देख सकते हैं, पर क्वेश्चन आपको पंद्रह मार्क्स मिलेंगे, तो पैंतालीस मार्क्स बनाना है, ठीक है, पहला क्वेश्चन में। फिर दूसरा क्वेश्चन का बात करते हैं तो दूसरा क्वेश्चन में भी वही है, निम्नलिखित में से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पर जो इस बार है वन, एक क्वेश्चन का दस मार्क्स है, तो तीन क्वेश्चन बनाएंगे तीस मार्क्स मिलेंगे। तो मैं बार बार कर रहा हूँ, आपको क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। ये सब क्वेश्चन आप कहाँ से बनाएंगे? अगर आपने किताब पढ़ा होगा तो आपको ये सभी क्वेश्चन बना पाएंगे, अगर आपने किताब नहीं पढ़ा होगा तो आप ये सब क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे। तो हिंदी इंग्लिश क्या है ना यार कि आप इसको दो चार दिन भी लगातार पढ़ लेते हो तो आपका ये तैयारी आराम से हो जाता है। तो अभी भी टाइम है, आपके पास बहुत दिन बचे हैं, आप कुछ कुछ पढ़ लीजिए, आपका ये सभी क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है, तैयारी हो जाएगा। हिंदी इंग्लिश में पढ़ने के लिए ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना है। थर्ड क्वेश्चन भी देख सकते हैं, इसी में भी भाई ये किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। थर्ड क्वेश्चन में जो है एक क्वेश्चन का पाँच मार्क्स है, तो मतलब तीन क्वेश्चन बनाएंगे तो आपको पंद्रह मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद चौथा में भी उसी तरह से होगा, मतलब निम्नलिखित वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर दीजिए और संक्षेप में दीजिए। मतलब दस क्वेश्चन है चौथे क्वेश्चन में, दसों को बनाना है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो चौथा में दसों को बनाना है। हर क्वेश्चन एक मार्क्स का है तो दस क्वेश्चन दस मार्क्स के हुए। तो इस तरह से आपके क्वेश्चंस रहेंगे, एग्जाम पैटर्न रहेगा इस साल। आप तैयार होकर जाइए, हिंदी इंग्लिश में खास करके तैयारी हो जाएगा दो चार दिनों में अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं तो। बस इतना ही था, और तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you for watching my video.